Hello everyone, welcome back to computer teaching career by Rakhi Chaubey. Reasoning कर रहे हैं अभी हम लोग एस्टेट के सारे प्रीवियस पेपर जो ऑफिशियली आए हुए एग्जाम्स में, उस पेपर को डिस्कस कर रहे हैं इस सीरीज में। आज जो है अपना 2019 में ये जो पीजीटी का पेपर आया था उसका रीजनिंग का पार्ट है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Question number one, A is elder to B while C and D are elder to E, ठीक है। गाइस सी, यदि आप कंप्यूटर साइंस या फिर social science, English, Hindi, math, science, ठीक है, जिसके भी हैं, जिस किसी के भी स्टूडेंट हैं, ये जो पेपर आता है पीजीटी में 90 मार्क्स का पेपर जो है ना, ये कॉमन होता है, सारे ही सब्जेक्ट में सेम पेपर आता है, सेम क्वेश्चन भी होता है, ठीक है। अब बस नंबरिंग जो है वो इधर उधर होता है, बट क्वेश्चन सेम ही होता है। तो ये सारे ही सब्जेक्ट वालों के पोर्शन का पार्ट है, ठीक है। चलो, A is elder to B while C and D are elder to E। अब ये क्या कह रहा है आपसे कि देखो ए जो है ना वो एल्डर है, यानी कि बड़ा है किससे, बी से, वाइल सी एंड डी, यानी कि सी और डी जो है ना ये क्या है, बड़े हैं किससे, ई से। E lies between A and C। देखो ये क्या कह रहा है, सी और डी को आप अलग अलग लिख लो या फिर सी डी को एक साथ लिख लो, बात बराबर ही है। फिर क्या रहा है, E lies between A and C। इससे ये चीज क्लियर है कि देखो ये क्या कह रहा है आपसे, ई जो है ना ये लाई कर रहा है किसके बीच में, ए और सी, यानी इधर और इधर जो है ना इसके इधर या तो ए होगा या सी होगा या फिर ए होगा या फिर सी होगा, ये चीज क्लियर है। अब आपको कह रहा है कि C is elder to B, C जो है ना एल्डर है किससे, बी से। Then which of the following statement is necessarily true, यानी कि कौन सा सही है ये पूछ रहा है आपसे, सीधा सा बात है। तो देखो यहाँ पे सी दिया है ई से बड़ा है, सी जो है वो ई से बड़ा है, तो इधर सी होगा कभी, मान लो यदि आप इस तरीके से इसे बनाते हो, यहाँ पे ई ले लिया, ठीक है, और बड़ा कर दिया, करो इसे सी से, क्यों, क्योंकि सी यार सी बड़ा है ई से, है ना। इसने कहा तीन है बट तीनों में ये सी जो है ना वो ई से बड़ा है, तो इधर फिक्स है ए होगा, इधर तो फिक्स है ना, अब ए होगा, इससे ज्यादा तो कुछ नहीं हो सकता। ए कभी ए से इधर, ई से इधर नहीं हो सकता, क्यों, क्योंकि ई के हमेशा बगल अगल ही होगा, ई के इधर एक, इधर ए होगा और इधर सी होगा, ठीक है। तो ये चीज क्लियर है। अब आपको कह रहा है कि सी से बड़ा बी है, सी से बड़ा बी है तो इधर बी हो जाएगा, है ना, इधर क्या हो जाएगा आपका, सी से छोटा है बी, तो देखो सी से बी छोटा है तो बी किधर होगा, फिर फिक्स कर दो आप बी को, किधर हो जाएगा, इधर हो जाएगा, बी सबसे छोटा हो जाएगा। कैसे, तो देखो ए से छोटा बी है और बी से छोटा कोई नहीं है, ए से छोटा यहाँ देखो बी है, बी किसी लाइन में है ही नहीं, बी बस यहाँ है और बी इसमें भी छोटा ही, यानी बी सबसे छोटा है, एक चीज क्लियर है। अब आपको यहाँ पे दो केस बनेगा, वो केस क्या बन जाएगा, देखो एक तो इसका ये फिक्स हो गया, ई ए बी का फिक्स हो गया। अब यहाँ पे एक केस बन रहा है एक और दो, ठीक है, मैटर करता है। और फिर जरूरी है यहाँ पे या तो ए होगा, बचा क्या आपका सी और डी। हो सकता है सी यहीं पे हो और डी यहाँ पे हो, एक केस में है ना, क्योंकि सी ए ई के अगल बगल है। और ये भी तो हो सकता है ना कि डी यहाँ पे हो, सॉरी सी यहाँ पे हो, सी क्या है यहाँ पे है और डी यहाँ पे हो, दूसरे केस में ये भी हो सकता है। ई ए बी क्या है, फिक्स है आपका, है ना, ई ए बी तो फिक्स है। समझ पा रहे हैं? हो सकता है ना, क्यों? क्योंकि डी और सी में कोई रिलेशन थोड़ा ना दिया है, डी बड़ा है या सी बड़ा है, ये चीज क्लियर नहीं है, तो दोनों होगा। पूछ रहा है देखो, A is elder to C, A बड़ा होगा सी से, ए यहाँ है सी से बड़ा है तो भाई गलत है ना, ये तो छोटा है। फिर कह रहा है C is elder to D, C elder है यानी बड़ा है डी से। अब कैसे क्लियर हो सकता है, इस केस में तो छोटा है और इस केस में बड़ा है, तो भाई इसको कंफ्यूजन वाली बात है। D is elder to C, ये भी नहीं क्लियर है, क्लियर तो नहीं है ना, but E is elder to B, E B से बड़ा है, तो देखो ई जो है ना वो बी से बड़ा है, ये तो चीज़ तो क्लियर हो गया ना। तो ये आपका ऑप्शन जो है ऑप्शन नंबर डी जो है वो सही हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी जो है आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है ये आपसे bottom surface of a cube is empty. अब देखो ये क्यूब का क्वेश्चन है और क्यूब में भी बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। किस तरीके से ये दे रखा है, देखो क्यूब का बात कर रहे हो और क्यूब में एम्प्टी आ गया, तो आपको सबसे पहले ये ओपन क्यूब पूछ रहा है, ठीक है, ये क्लोज्ड क्यूब नहीं होगा। अब ये क्या हो जाएगा आपका ओपन क्यूब होगा। अब ओपन क्यूब के बहुत सारे फॉर्मेट होते हैं, आपको सबसे पहले जो सॉल्व करना है वो इससे ट्राई करना है। देखो x is marked between A and B, Y is marked on the left of A. अब देखो लेफ्ट और राइट की बात कर रहा है, तो आप क्या करोगे, ओपन क्यूब बना लो, ठीक है, ओपन क्यूब बना लिया। अब ओपन क्यूब जब बनाओगे तो इसमें कैसे आप रिप्रेजेंट करोगे, तो देखो ये आपका लेफ्ट हो जाएगा, ये राइट हो गया, है ना, क्लियर है, ये आपका टॉप हो गया और ये क्या हो गया आपका बॉटम हो गया, ठीक है, टॉप बॉटम हो गया। तो अब ये क्या बचा आपका फ्रंट आगे होगा और ये क्या हो गया आपका बैक हो गया। ये डायरेक्शन आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, ये क्या करना है, डायरेक्शन ध्यान में रखना है। अब इसने क्या कहा है कि नीचे वाला पोर्शन जो है ना, बॉटम वाला पोर्शन तो क्या है, एम्प्टी है, खाली है, है ना, तो बॉटम वाले को आप क्या करो, एम्प्टी कर दो। एक और बना देती हूँ यहाँ पे पास में, चार लेफ्ट और राइट, ठीक है। देखो बॉटम वाला तो खाली है, डन। फिर क्या आ रहा है, X is marked between A and B, X को मार्क करना है किसके बीच, ए और बी के बीच। तो देखो यहाँ पे एक्स दे दिया, यहाँ ए दे दिया, यहाँ बी दे दिया, बट क्लियर नहीं है कि ए और बी यही होगा, हो सकता है यहाँ भी बी हो, यहाँ भी बी हो और यहाँ ए हो, ये भी चांसेस है, ठीक है।
Y marked on the left of A, अब देखो ए के लेफ्ट में इधर यानी कि वाई है, तो पूछा then Z marked on which surface, तो देखो जेड कहाँ आएगा, यहाँ पे आएगा, है ना, जेड यहाँ पे आएगा। इस सरफेस को क्या कहेंगे हम लोग, तो देखो बॉटम साइड तो होगा नहीं, अप साइड, चूंकि यहाँ पे टॉप है और टॉप का राइट है तो ऊपर की तरफ ही होगा, क्योंकि फ्रंट आएगा और बॉटम, ये फ्रंट का बैक ये आ जाएगा बैक साइड, बट यहाँ नहीं आएगा, तो टॉप का ऊपर पार्ट ये जो है ना ये अपर पार्ट कहलाएगा, ठीक है। तो अप साइड जो है अपना आंसर होगा। एक बार इसे डायग्राम से भी देख लो, समझ में आ जाएगा। देखो ओपन क्यूब को हमेशा इस तरीके से बनाना आप, ठीक है। केस वन यहाँ पे जो आ रहा था ना अपना, वो ये आ रहा था कि ए को ऊपर रखेंगे या बी को नीचे रख लिए, दूसरे केस में बी या ए, बट इसने तो जेड का पूछा है ना अपन से, तो टॉप के यदि ऊपर लेफ्ट और राइट में आ रहा है ना तो ये कौन सा पार्ट हो जाएगा अपना, अपर पार्ट हो जाएगा, ओके। इसलिए जो इसका आंसर हो जाएगा वो अप साइड हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही है, ठीक है। देखो next, A is the brother of B and C, A क्या है, भाई है किसका, बी और सी का। तो चलो बनाते हैं, ए मेल है, ए भाई है बी का भी और सी का भी। फिर कह रहा है D is the mother of C, यानी कि डी इसकी माँ है, ठीक है। फिर कह रहा है E is the father of A, है ना, ई क्या है, फादर है किसका, ए का, यानी ये मेल है। Then which statement is false. देखो ये तीनों जब भाई बहन है, ये इसकी माँ है, ये इसके पिता है, तो ये हस्बैंड वाइफ होगा ना, ये चीज़ तो क्लियर है। ये दोनों ये तीनों जब भाई बहन है तो ये मम्मी पापा होंगे इनके। अब कह रहा है देखो B is the son of E, B क्या है, ई का सन है। देखो बी सन है ई का, भाई क्लियर ही नहीं है ना, ये मेल भी हो सकता है और ये फीमेल भी हो सकता है, तो अभी ये क्लियर नहीं है, इसको हटाओ। E is the father of B, E क्या है, फादर है बी का, सही बात है भाई। E is husband of D, E husband है डी का, ये भी सही है। तो क्या कह रहा है, A is son of D, A son है डी का, तो ये भी सही है। तो गलत कौन सा हो गया यहाँ पे, फिर यही हुई, तीनों सही है जब, तो पहला ही यही गलत हो जाएगा। बी सन है ई का, बी का जेंडर क्लियर नहीं है यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट है, in English alphabet how many letters are unchanged in mirror image. Guys देखो मिरर, मिरर इमेज आप सभी को आना चाहिए। मान लो ये ए है, यहाँ पे आपने क्या किया, मिरर रखा, ठीक है। तो अब ए का मिरर इमेज क्या आएगा, जो आगे वाला पोर्शन है वो पहले बनता है और फिर पीछे वाला बनता है ऐसे, ठीक है। तो ए तो एज इट इज बनता है। अब आपको एक एक करके चेक करना होगा, ए से जेड तक मिरर इमेज बना के, और फिर उसमें काउंट करना है कि किसका किसका सेम है। तो मैंने एक डायग्राम है यहाँ पे, देखो आपको इस तरीके से बना लो आप ए एम का, ये आपका क्या है, बीच में मिरर है, सॉरी इधर है मिरर है ये, और मिरर के इस साइड देखो आएगा, तो काउंट कर लो एक बार, एम एज इट इज रह जाएगा, आई और एच भी एज इट इज रह जाएगा, ए एज इट इज रह जाएगा आपका, ओ एज इट इज रहेगा, T U V W X Y, ये सारे एज इट इज रहेंगे। तो क्या हो गया, वन टू थ्री फोर, यहाँ देखो five six seven eight nine ten and eleven, तो टोटल कितने हो गए जो अनचेंज्ड हैं वो कितने हो गए, एलेवन हो गए, यानी कि ऑप्शन डी जो है अपना वो क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है।
चलो नेक्स्ट देखो, find the wrong term in the following series, wrong ढूंढना है। देखो क्या है, one C V, five F U, nine one T, fifteen L S और सेवनटीन ओ आर। रॉन्ग ढूंढो। देखो वन से फाइव में गए कितना हो रहा है, प्लस फोर, फाइव से नाइन में गए तो प्लस फोर, नाइन प्लस फोर करेंगे तो यहाँ आना चाहिए थर्टीन, बट दे क्या रखा है इसने फिफ्टीन। तो यदि थर्टीन पे चेक करते हैं तो देखो थर्टीन प्लस फोर कितना आ गया, सेवनटीन, यानी कि ये वाला टर्म रॉन्ग है। फिफ्टीन की जगह पे <coughs> सॉरी फिफ्टीन की जगह पे क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे थर्टीन होगा। तो ऑप्शन सी जो है ना अपना वो क्या हो जाएगा, सही है, ठीक है। ऑप्शन सी जो है वो क्या है, राइट है। नेक्स्ट है find the odd one out from the given option, इनमें से कौन सा सबसे अलग है। तो देखो one seven one one three one square तो है नहीं, एक बार ऐड करके देखो, वन प्लस सेवन प्लस वन कितना आ गया nine, one plus three plus one कितना आ गया three one four one five, one plus six plus one कितना आ गया आपका eight, and one plus eight plus one कितना आ गया आपका टेन, है ना, टेन। अब देखो नाइन फाइव एट टेन, इनमें से नाइन एट और टेन क्या है, नॉन प्राइम नंबर है, बट फाइव अकेला क्या है, प्राइम नंबर है। फाइव अकेला क्या है आपका, प्राइम नंबर है, बाकी सारे जो है वो प्राइम नंबर नहीं है। तो आपको सबसे पहले यदि कुछ नहीं समझ में आ रहा तो वहाँ पे प्राइम नंबर जरूर चेक कर लेना, वो आंसर आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी जो है ना वो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ये ऑड है, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्या करना है, डिक्शनरी में, डिक्शनरी में आपको अरेंज करना है, ठीक है। तो देखो पहले तो चेक करो आपके कितने लेटर तक सब में सेम है। तो सी आर आई यदि आप देखोगे तो सब में क्या है, कॉमन है, ठीक है। तो सी आर आई से अगला फोर्थ लेटर देखो तो टी है और एस है, टी है और एस है। तो सी आर आई टी और एस में पहले क्या आएगा आपका, सी आर आई एस आएगा, पहले कौन सा आएगा, एस वाला आएगा। देखो एस वाला कौन सा कौन सा है, ये रहा ना थ्री और फोर। अब इसमें एस के बाद क्या आ रहा है, इसमें आई आ रहा है और इसमें पी आ रहा है, यानी कि आई आ रहा है और पी आ रहा है। तो आई और पी में पहले कौन सा आ जाएगा आपका, C R I S I आएगा। आई और पी में पहले कौन सा आ जाएगा, आई आ जाएगा। तो यानी कि ये तो हो जाएगा आपका सबसे पहले, सबसे पहले होगा थ्री, फिर उसके बाद ये फोर हो जाएगा। ये चीज़ तो क्लियर है। अब देखो इस दोनों में कौन सा है, तो क्या है common, C R I T common है ना, C R I T, T तक तो कॉमन है। फिर क्या आ रहा है, आई और ई आ रहा है ना, तो आई और ई में पहले कौन सा आएगा, A B C D E, E पहले आ जाएगा ना आपका, तो C R I T E वाला पहले आ जाएगा, यानी कि ये पहले आएगा तो दूसरा नंबर पहले आएगा और फिर ये वाला आ जाएगा वन नंबर। तो थ्री फोर टू वन। अब देखो थ्री फोर टू वन किस में है, ऑप्शन नंबर ए में है, तो इसलिए अपना ऑप्शन नंबर ए जो है वो क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए जो है वो राइट है। चलो अब नेक्स्ट करते हैं, if English alphabets are written in opposite order. देखो अब बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, थोड़ा सा अच्छे लेवल का है, एक बार ध्यान से देखो। Then which is the eighth letter to the left of nineteenth letter from left side. अब क्या कह रहा है आपसे, इंग्लिश अल्फाबेट को अपोजिट में लिखना है। तो एक तो होता है आपका A B C D till Z तक, ठीक है। दूसरा आपका हो गया अपोजिट लिखो, यानी कि इधर से लिख लो A B C D till Z तक, ठीक है, दो है। अब कह रहा है इंग्लिश अल्फाबेट्स को आपने अपोजिट में लिखा, ये रहा। Then which is eighth letter to the left of nineteenth letter from the left side. Left side से उन्नीसवां लेटर ढूंढो, लेफ्ट साइड से नाइनटीन्थ नंबर पे, यानी मान लो आप नाइनटीन्थ नंबर यहाँ है तो नाइनटीन्थ नंबर पे कौन सा होगा भाई, जो नाइनटीन्थ नंबर पे यहाँ है यदि, तो ये कौन सा होगा, अपोजिट से इधर की अपोजिट में ए बी सी जेड वाले में, तो इसको क्या करेंगे ट्वेंटी सेवन में से नाइनटीन माइनस कर लेंगे, यही तो होगा। तो कितना आ जाएगा आपका, नौ आठ सत्रह, एक एक दो, आठ नंबर आएगा। यानी कि इसमें ए बी सी डी में जब अपोजिट आप लिखोगे तो यहाँ पे आठ नंबर वाला आएगा, है ना। और एट पे क्या होता है आपका, चलो पहले नंबर वाइज ही निकालो, या फिर एट पे क्या हो गया आपका, एच हो गया। क्लियर है, एट पे एच ही तो होगा ना, ई जो टी कॉन्सेप्ट आप सभी को याद होगा, रेफरेंस टेबल यहाँ से यूज कर लो, तुरंत याद रह जाएगा। बीस और पच्चीस, देखो एच कहाँ पे आएगा, एफ जी एच, यहाँ पे आठ आ जाएगा एच। अब क्या कह रहा है उसने, नाइनटीन्थ लेटर से एट लेटर लेफ्ट है, यानी इस नाइनटीन से भी इसको इधर जाना है आठ लेटर, समझ रहे हो। तो नाइनटीन में से एट माइनस करोगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, या तो ये कर लो, या फिर इस एच से एट लेटर आगे, यानी कि एच में एट जोड़ दो, एच का वैल्यू एट है तो एट प्लस एट यानी क्या आ गया आपका सिक्सटीन। यहाँ पे सिक्सटीन नंबर पे क्या होगा, ठीक है, यहाँ पे सिक्सटीन नंबर पे क्या होगा, तो देखो सिक्सटीन पे क्या होगा आपका, पी हो जाएगा, है ना। तो ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। ओके चलो नेक्स्ट है, इफ द वर्ड प्रॉपर्टी, देखो वर्ड कौन सा है, P R O P E R T Y, how many such pair of letter exist which has the same number of letters between them here. Okay, ये वाला क्वेश्चन है। देखो ये कह रहा है ना कि मान लो ये जो लेटर्स दिए होते हैं ना, इनके बीच जो डिफरेंस है, मान लो पी और आर के बीच कितने डिफरेंस है, तो पी क्यू एंड आर दो लेटर आएंगे, पी और आर के बीच में एक लेटर आएगा, पी से आर पे जाने पे दो चाहिए। तो इसी तरीके से यहाँ पे मान लो पी और क्यू और आर, समझा रही हूँ, देखो पी से आर पे जाने के लिए कितना चाहिए, क्यू और आर दो, दो आगे बढ़ना है, और पी और आर के बीच में डिफरेंस भी कितने का है, दो का, ठीक है, समझ रहे हो। तो ये दो दो जो है ना, ये नंबर सेम होना चाहिए। अब चलो इसमें करो, आपको फाइंड करना है ऐसे कितने पेयर हैं यहाँ पे, तो पेयर निकाल लो एक बार। देखो ओ पी पहला ही यहाँ पे निकल जाएगा, ओ और पी का, ठीक है, क्यों, क्योंकि ओ के पास सीधा पी है और डिफरेंस भी नहीं है, एक भी एक ही का है, तो इसलिए ओ पी आ जाएगा एक। दूसरा क्या आ जाएगा आपका, देखो ओ पी क्यू आर, यहाँ से देखो ओ पी क्यू आर आ जाएगा। डिफरेंस कितने का, तीन का ही है ओ से आर के बीच में, दो ही आएंगे बीच में और दो यहाँ पे भी इसमें भी है, ठीक है। तो ओ आर आर हो गया। दूसरा आपका पी क्यू आर, एक ये भी हो जाएगा पी क्यू और आर, एक ही का डिफरेंस है ना पी क्यू आर। देखो पी क्यू आर इधर भी आ जाएगा एक, है ना, पी क्यू आर ये हो गया। तो टोटल कितने हो गए, वन टू थ्री और फोर हो गए, टोटल चार हो गए। यहाँ देखो चार, ऑप्शन नंबर सी जो है वो राइट हो जाएगा। इस तरीके से आपको सोचना है, ओके। नेक्स्ट है two person A and B stand in front of each other, मतलब एक दूसरे के अपोजिट खड़ा है, यानी यानी इधर ए है तो इधर बी है, ठीक है, समझ रहे हो। फिर कह रहा है if A shadow lies in the left of A, okay ये शैडो वाला क्वेश्चन है। तो देखो देन ये पहली बात इसने क्या किधर की ओर बात की है, मॉर्निंग की। तो मॉर्निंग में जो अपना सन है वो किधर होगा, ईस्ट की डायरेक्शन में होगा, ठीक है। अब आप क्या करो, डायरेक्शन बना लो यहाँ पे, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ और साउथ। इमेज किधर बन रहा है, देखो ए का shadow lies in the left side of A, A के लेफ्ट में बन रहा है उसका इमेज। इधर से जब भी बनाते हैं तो इमेज किधर बनता है, इधर की साइड बनता है। अब ए का लेफ्ट कहाँ पे खड़े रहोगे कि आपका लेफ्ट जो है वो इस साइड आए। देखो यदि आप इस पॉइंट पे खड़े हो, यदि आप इस पॉइंट पे यहाँ पे खड़े रहोगे तो आपका इमेज कहाँ बनेगा, लेफ्ट साइड में इधर बन जाएगा, है ना, इधर लेफ्ट हो जाएगा आपका और राइट हो जाएगा, यानी कि आप किधर की ओर फेस करके खड़े हो, नॉर्थ की ओर फेस करके खड़ा है। कौन खड़ा है यहाँ पे, ए है, ठीक है, क्लियर हो गया। ए यहाँ पे खड़ा है नॉर्थ की ओर फेस करके, तभी तो इसका लेफ्ट इधर है राइट इधर है, और ए का इमेज यहाँ बन गया। अब इसने क्या कहा है, बी तो इसके जस्ट अपोजिट में खड़ा है ना, वेट, हाँ सही तो है। फिर ए के अपोजिट में यहाँ पे बी, क्योंकि आमने सामने खड़े हैं ना वो, तो अब ये पूछ रहा है which direction B is facing, B किधर की ओर फेस है, बी का चेहरा किधर की ओर है। तो देखो ना बी इधर की ओर मुड़ा होगा ना, अब ए इधर की तरफ देख रहा है नॉर्थ की तरफ, तो बी हमेशा साउथ की तरफ दिखेगा, ऑब्वियस सी बात है। तो ऑप्शन ए जो है अपना वो राइट हो जाएगा। तो ये थे पीजीटी 2019 था या 20 था, अभी पेपर में आए हुए हैं। अब हम लोग नेक्स्ट क्लास में फिर से किसी ईयर में आए हुए पेपर को ही डिस्कस करेंगे, तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।